हेलो एवरीवन, आज की वीडियो है dalpalak की। हमारे पंजाबी घरों में ना ज़्यादातर dalpalak बनती बनती है क्योंकि बहुत ही टेस्टी बनती है ये। अगर आपने अभी तक कभी dalpalak ट्राई नहीं की ना तो इस रेसिपी को ज़रूर देखिएगा, बहुत जल्दी बनती है और टेस्टी बनती है। क्या करेंगे, सबसे पहले मैंने palak की तीन गुच्छियाँ ली हैं, उनको अच्छे ढंग से धो के साफ़ करके इन्हें मैंने डाल दिया है कुकर में। गैस को नीचे से कर दिया है मैंने ऑन। आप चाहो तो इसे palak को काट के भी डाल सकते हो या ऐसे भी धो के अच्छे ढंग से डाल सकते हो, क्योंकि palak बहुत जल्दी गल जाती है, इसे काटने की भी कई बार ज़रूरत नहीं पड़ती। और इसको साथ साथ में ना मैं प्रेस कर रही हूँ ताकि और जो है ना इसके ऊपर palak आ सके। सारी palak डालने के बाद इसमें डाल दिया है मैंने लहसुन और हरी मिर्च और साथ में डाल दिया है नमक। नमक डाल के इसको कर देंगे जी कुकर को बंद और दो से तीन विसल आने देंगे। दो से तीन विसल में ना palak बहुत बढ़िया गल जाती है। बस ये देखिए बहुत बढ़िया गली है ये palak. अब इसे क्या करेंगे, ब्लेंडर से या फिर आप मिक्सर ग्राइंडर में भी इसे ग्राइंड कर सकते हो। तो लीजिए जी palak तो हो गई है ग्राइंड। अब क्या करना है जी, हमने लेनी है दाल। यहाँ पे मैंने एक कटोरी दाल ली है जिसको अच्छे ढंग से धो के इसमें डाल दिया है कुकर में। अब क्या करेंगे, इसमें डाल देंगे पानी। पानी आपने इतना डालना है कि दाल आसानी से इसमें डिप हो जाए। बस अब क्या करना है, चार से पाँच विसल दिलानी है हमने दाल को। ज़्यादा गलानी नहीं है, ठीक ताकि थोड़ी थोड़ी खड़ी भी रहेगी तो बढ़िया बनती है। अगर ज़्यादा इसको विसल दिला दोगे ना तो ये घुल जाएगी और अच्छी नहीं लगेगी। तो लीजिए जी दाल को विसल आ चुकी है। तो तड़का तो है जी वो देसी घी में ही लगता है बढ़िया। अगर यार कोई मतलब ज़रूरी नहीं है, मतलब यह है कि टेस्ट देसी घी में अच्छा लगता है। आप चाहो तो तेल भी यूज़ कर सकते हो, जो आपको अच्छा लगता है उसी में करिएगा। बस इसमें डाली है मैंने हींग। मुझे हींग का तड़का बहुत बढ़िया लगता है। साथ ही डाला है लहसुन। वैसे तो लहसुन पहले डाला हुआ था, पर फिर भी अगर आप थोड़ा सा लहसुन और डाल दोगे ना तो मज़ा आ जाएगा। बारीक बारीक काट के प्याज डालिए, इनको अच्छे ढंग से कुक करने के बाद इसमें डाल देंगे हम बारीक कटे टमाटर। टमाटर को आप प्यूरी बना के भी डाल सकते हो, जैसा आपका मन है वैसा करिए। बस इसको अच्छे ढंग से हमने टमाटरों को गला लेना है। जब टमाटर गल जाएंगे फिर इसमें डाल देंगे जी थोड़ा सा नमक, क्योंकि नमक हमने ऑलरेडी पहले डाला हुआ है। साथ ही डाल देंगे इसमें कुटी लाल मिर्च और साथ ही डालेंगे लाल मिर्च पाउडर। धनिया पाउडर होता है ना जो, वो भी डाल देना, उससे टेस्ट बहुत ही मज़ेदार आता है palak का। इसको डालने के बाद इसमें हमने क्या करना है, जो हमने palak उबाल के रखी हुई थी ना वो इसमें सारी डाल देंगे और इसे चार से पाँच मिनट अच्छे ढंग से पकाने के बाद, जिससे इसका पानी भी पूरी तरह से सूख जाए palak का। बस ये जब हो जाएगा ना बढ़िया, फिर इसमें डाल देनी है हमने दाल उबाल के रखी हुई थी ना वो दाल इसमें डाल देनी है और इसको अच्छे ढंग से हिला देना है और कुक करना है दो से तीन मिनट, क्योंकि दाल तो पहले ही बॉयल की हुई है और इसे मिक्स होने में ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा। बहुत ही टेस्टी बनती है ये। तो अगर आपके घर में भी dalpalak बनती है ना और कैसे बनती है, मुझे ये कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा, क्योंकि मुझे भी बहुत ही एक्साइटमेंट होती है अपने व्यूवर्स से ये वाली चीज़ें जानने की। तो लीजिए जी तैयार हो गई है dalpalak और इसे एंजॉय कीजिएगा मक्की की रोटी के साथ, तो बहुत ही मज़ा आएगा।